लव। लव महज दुनिया की सबसे खतरनाक बीमारी है जो सबको होता है और ज़रूर किसी ना किसी को बर्बाद कर देता है। ये बताओ कि लव किसे नहीं हुआ और जिसको लव हुआ उसकी लग गई, तो क्या लव नहीं करना चाहिए? सवाल ये उठता है कि लव करना चाहिए या नहीं। आप आप बताइए। अगर आप मुझसे पूछेंगे कि लव करना चाहिए या नहीं, तो मैं तो बस आपसे ये कहूँगी कि लव करना चाहिए, मगर ये ध्यान में रख कर करना चाहिए कि लव मुझे बर्बाद कर रहा है या आबाद। मैंने बहुत पहले अपने एक दोस्त को देखा था जिसने लव किया था। पागल था उस लव के पीछे, दीवाना था उस लव के पीछे, बहुत ब्रिलियंट था वो। लेकिन एक दिन ऐसा आया कि वो अपने उस लव के पीछे बर्बाद हो चुका था, पूरी तरह बर्बाद। एक बात तो सच है कि आजकल का लव दिल से शुरू होता है और जिस्म पर जाकर ख़त्म हो जाता है। तो क्या आप इसे भी लव कहेंगे? मेरी नज़र में लव ये नहीं है। लव तो ये है कि हम एक दूसरे के लिए फ़ना हो जाए, हम एक दूसरे के लिए जिए और मरे। बर्बाद होने को लव नहीं कहते हैं जी, बल्कि आबाद होने को लव कहते हैं। कई लोग ऐसे भी होते हैं जो लव के लिए ही जीते हैं और लव के लिए ही मरते हैं। तो क्या है उनकी ज़िंदगी, आप खुद ही सोच सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि मैंने भी लव की थी, लेकिन मैं आज भी ये सोचती हूँ कि जो आप पहला लव करते हो वही आपकी ज़िंदगी का सच्चा और आखिरी लव होता है, जो आपको हमेशा याद आता है। ये लव ही तो है जो एक दूसरे को जोड़े रखता है, दिल से दिल को। ये लव ना होता तो क्या होता, ना ज़मीन होती ना आसमान होता। लव करना कोई गुनाह नहीं है, लेकिन ध्यान रहे कि लव हमेशा सोच समझ कर ही करना चाहिए और हमेशा इस बात को ध्यान में रखते हुए करना चाहिए कि यही ज़िंदगी है, यही हमारी बंदगी है और यही हमारी हर खुशी है। हाँ, ये अलग बात है कि लव कब और कैसे हो जाए, पर जब भी होता है, जहाँ भी होता है, लव तो लव होता है। हेलो दोस्तों, क्या आपने भी कभी किसी से लव किया है? अगर किया है तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। Thank you.